नमस्कार, youcare में आपका स्वागत है। ये तो आप सब जानते हैं, हर स्त्री अपने पति की लंबी आयु के लिए karwa chauth का व्रत रखती है, लेकिन एक सुहागन स्त्री को karwa chauth पर ना तो किसी भी गैर औरत को अपनी ये चीज़ें देनी चाहिए और ना ही गलत रंग का वस्त्र पहनना चाहिए, अन्यथा आपके पति का जीवन बहुत संकट में पड़ जाएगा और साथ ही आपके रिश्ते में बाधा आ सकती है और रिश्ता भी टूट सकता है। दोस्तों, karwa chauth का व्रत सूर्योदय से पहले ही शुरू हो जाता है और रात्रि में चंद्र दर्शन के बाद ही खोला जाता है। चंद्र निकलने के बाद, चंद्रमा को देखने के बाद उसकी पूजा होती है और karwa chauth व्रत की कथा सुनाई जाती है। आपको बता दें, इस दिन चांद की पूजा होती है और सुहागन अपने पति की लंबी आयु के लिए कामना करती हैं। लेकिन इन सब के बीच अगर आप अपनी इन चीज़ों को किसी गैर औरत के साथ शेयर करते हैं या इस रंग का कपड़ा पहन लिया तो आपके पति का जीवन बहुत अधिक संकट में पड़ जाएगा और आपका परिवार भी टूट कर बिखर जाएगा। तो दोस्तों, आइए आपको बताते हैं कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी चाहिए। नंबर एक, विशेष तौर पर सुहागन स्त्री को लाल रंग का ही वस्त्र पहनना चाहिए। इससे आपकी खूबसूरती में भी चार चांद लग जाते हैं और ये वस्त्र हिंदू धर्म में सबसे उत्तम माना जाता है। आप हरे रंग का, गुलाबी या ऑरेंज कलर का कपड़ा भी पहन सकते हैं। नंबर दो, इस दिन ना ही कोई सफ़ेद रंग का कपड़ा पहनना चाहिए और ना ही किसी को दान करना चाहिए। इसी के साथ दूध, दही, चावल भी किसी को नहीं देने चाहिए। इस दिन बड़ों का सम्मान करना चाहिए और उपहार देने चाहिए, तभी आपका ये व्रत पूरा होता है। नंबर तीन, दोस्तों, karwa chauth के दिन एक सुहागन स्त्री को इस बात, ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि उसका पति सिर्फ उसके लिए बना है। यदि कोई औरत अपना मेकअप किसी दूसरी औरत से शेयर करती है तो वह अपने पति को भी दूसरी औरत का ही कर देती है। मतलब ये कि उसके पति का मन कहीं और भटकने लगता है। ऐसे में आपको अपना मंगलसूत्र, चूड़ी, सिंदूर और यहाँ तक पैरों से लेकर बिंदियों तक भी किसी भी गैर औरत के साथ शेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपके पति की निशानी है। तो ये वो चीज़ें हैं जो आपको किसी के साथ शेयर नहीं करनी चाहिए, नहीं तो आपका जीवन बर्बाद हो सकता है और आपका जीवन टूट कर बिखर सकता है। आपका पति किसी और का भी हो सकता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो यहीं तक। पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें। धन्यवाद।